पेट्रोल पंप पर इन बातों का जरूर रखें ध्यान, नहीं तो खा जाएंगे धोखा। नंबर एक, रीडिंग हो इससे स्टार्ट। पेट्रोल पंप मशीन में जीरो फिगर तो आपने देख लिया, लेकिन रीडिंग स्टार्ट किस फिगर से हुई? सीधे दस, पंद्रह या बीस से हुई है, या फिर मीटर की रीडिंग कम से कम तीन से स्टार्ट हो। अगर तीन से ज्यादा अंक पर जंप हुआ तो समझो आपका नुकसान भी उतना ही होगा। नंबर दो, लीटर में भरवाएं तेल। बाइक या स्कूटी चालकर अक्सर पेट्रोल पंप से पचास, सौ या फिर दो सौ रुपये का तेल भरवाने आते हैं। आपकी इसी गलती को पेट्रोल पंप कर्मचारी भांप लेता है और चूना लगाने की तैयारी शुरू कर देता है। इससे आपको कभी आइडिया नहीं लग पाता कि कर्मचारी ने उस कीमत पर सही मात्रा में तेल भरा है या नहीं। इसलिए बेहतर होगा कि आप हमेशा लीटर में तेल भरवाएं। नंबर तीन, मीटर चेक करें। गाड़ी में तेल डलवाने से पहले मीटर जरूर चेक कर लें। पंप ऑपरेटर्स की यह जिम्मेदारी होती है कि वो तेल भरने से पहले ग्राहक को मीटर चेक करने को कहे। मीटर शून्य से शुरू होना चाहिए। अगर पंप कर्मचारी आपको यह बताना भूल जाए तो स्वयं इस बात को ध्यान रखें। नंबर चार, अगर मीटर चल रहा है तेज, आपने पेट्रोल ऑन ऑर्डर किया और मीटर बेहद तेज चल रहा है तो समझिए कुछ गड़बड़ है। पेट्रोल पंप कर्मी को मीटर की स्पीड नॉर्मल करने को कहें। हो सकता है तेज मीटर चलने से आपकी जेब कट रही हो। नंबर पांच, डेंसिटी पर डाले नजर। दरअसल सरकार द्वारा पेट्रोल और डीजल की एक स्टैंडर्ड वैल्यू तय की जाती है। अगर पेट्रोल और डीजल भरवाते वक्त ये डेंसिटी तयशुदा रेंज में है तो पेट्रोल और डीजल शुद्ध है। पेट्रोल की शुद्धता डेंसिटी 730 से 800 के जी एम थ्री होती है। वहीं डीजल की शुद्धता डेंसिटी 830 से 900 के जी एम थ्री होती है। नंबर छह, टैंक फुल करवाएं। पेट्रोल पंप पर हमेशा गाड़ी का टैंक फुल करवाएं। इससे ग्राहकों को ज्यादा फायदा होता है। मान लीजिए अगर आप एल्टो 800 में टैंक फुल करवाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इसके टैंक का साइज 35 लीटर है। अगर गाड़ी रिजर्व मोड पर पेट्रोल पंप तक पहुंचती है तब भी टैंक में ज्यादा से ज्यादा 31 लीटर पेट्रोल आएगा। अगर टैंक में 40 लीटर तेल आ जाए तो समझ लें कुछ न कुछ गड़बड़ है। नंबर सात, गड़बड़ होने पर शिकायत। अगर ग्राहक को लगता है कि पेट्रोल भरवाते वक्त उसके साथ धोखाधड़ी हुई है तो तुरंत one eight zero zero two three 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 five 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 पर कॉल करके इसकी शिकायत दर्ज करवाएं। आप पेट्रोलियम कंपनियों की वेबसाइट पर जाकर भी अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। नंबर आठ, मीटर से नजर नहीं हटाएं। अधिकांश लोग जब अपनी कार में पेट्रोल डीजल भरवाते हैं तो गाड़ी से नीचे नहीं उतरते हैं। इसका फायदा उठाते हैं पेट्रोल पंप कर्मी। पेट्रोल भरवाते समय कार से उतरें और मीटर के पास खड़े हों और सेल्स कर्मी की सारी गतिविधियों को देखें। इससे आपके साथ चीटिंग होने के मौके बेहद कम हो जाते हैं। नंबर नौ, आपको जरूर आइडिया होगा कि गाड़ी में एक बार में कितना तेल आता है। अगर आपने गाड़ी में टेन लीटर तेल डलवाया है तो फ्यूल गेज बार कितना ऊपर आना चाहिए, आपको यह पता होना चाहिए। शक होने पर आपको अधिकार है कि आप पंप मैनेजर से इसकी शिकायत करें और टैंक से तेल निकलवाकर फिर से नपवाएं।